आज बात करने वाले हैं Top 10 Routes and Places for Riders दोस्तों राइड करने के लिए ना जब हम राइडिंग प्लान करते हैं, रोटरी प्लान करते हैं दोस्तों बहुत सारे कमविशन होते हैं कि कौन सा सीजन अच्छा होता है, कौन सा रूट हमको फॉलो करना है दोस्तों आज ये वीडियो में ये सारे तीनों जो पॉइंट अना कवर करने वाले हैं दोस्तों कहा जाना चाहिए Top 10 Places बताऊंगा रोख बताऊंगा साथ मैं रूट बताने वाला हूँ ये कौन सा सीजन होता है, कौन सा मन्त में आपको जाएंगे तो आपको places में बहुत मजाने वाला है दोस्तों make sure इस वीडियो का आपको जरू दिखिया तो चलिए जानते हैं दोस्तों first place पे है riders का जन्नत जोकी है लेलेद्दाक और दोस्तों इस route को कोई भी rider miss नहीं करता दोस्तों life में एक बार इस trip को जरूर करना कई riders हर year जाते हैं यहाँ पे ride करने के लिए क्योंकि यह जो route है Manali to Lake का जो route है वो challenging route है तो तो interesting route है different different weather आपको मिलेंगे conditions आपको मिलेंगे मतलब challenging बहुत जाता है इसके वाज़े से riders पहुजा पसंद करते है Manali, Rotang Pass, Sarchu यह जो है lake complete करना लोगों का target रहता है और इसका एक और route आता है जो ले जाता है आप वहाँ से भी जा सकते हैं जो की स्रीनगर और कारगेल होके जाता है एक circuit पूरा आप कर सकते हैं तो दोस्तों इसका जो best season है वो June, July और August अगर तीन मन्त में आप जाते हैं तो आपको different weather condition मिलेगी वहाँ पर और आपको बहुत है जाना अगर इसके budget की बात करो क्योंकि हमने already कर रखाया तो budget जो रहेगा आपका per person जो है 25 to 35 तक आप इसको खीश सकते हैं 25 K to 35 K तक आराम से जाएगा तो दोस्तों चलते हैं next place के उपर तो second number पर आता है Speedy Valley जो की हमाचल में है दोस्तों यहाँ पर लोग दुनिया देश्ट विजेश से लोग आते हैं यहाँ पर राइड करने के लिए और यह road again बहुत यहाँ challenging है इसके different weather condition मिल जाएंगे और एक और चीज है जो यहाँ पर जो roads है ना उसके condition बहुत यहाँ खराब है इसके विए से बहुत हाँ challenging है और हाइट भी बहुत रहता है दोस्तों ले ददा के बाद में second ऐसे जगह पर है जहाँ पर राइडर अपनी लिस्ट में इसको जरूर रखते हैं दोस्तों यह है बैस इसका अगर बजट की बात करें, दोस्तों आप 20.30 के आसपास में आराम से यहां पर राइट कर सकते हैं, शॉर्ट रूट्स हैं, बट चैलेंजिंग बहुत है, बहुत है चैलेंजिंग आप यहां पर 200-200 किलोमेटर डेली का भी कम्पलीट ठीक से नहीं कर पात, बहुत से नहीं करेंजिंग थोड़ा कम है, सिंपल राइडर्स के लिए बहुत अच्छी जेगा है, दोस्तों रन ओफ कच जो है, गुजरात में बहुत यहां फिमस है, दोस्तों एमदबाद सुरेंद नगर और लिटिल रन ओफ कच फुरस्कवाद रन ओफ कच आता है, यह जो बहुत ज़्यादा लाब दैग रहता है, गरमी में यहां पर बहुत ज़्यादा हाई टंपरचर हो जाता है, तो दिसमबर तु मार्च के भी चुछ आईगे, बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, वहाँ पर वीवी आईपीज भी आते हैं, देसी ज़े से लोग भी आते ह बहुत ज़्यादा होती है, आपको नए नी चीज़ें वहाँ पर देखने को मिलेंगी, तो चलते हैं अपने नेक्स्ट प्लेस के उपर, तो फूर्थ नमा पर है डागलें सिक्किम, और यहां की ब्यूटी देहने के लिए, यहां की ब्यूटी देहने के लिए, लोग तूर बहुत दूर से आते हैं, राइड करने के लिए इस रोड कंडिशन पर, यहां पर जो नीचर लवर है, उनके लिए तो यह जननत है, और दोस्तों सिक्किम देहने के लिए, वैसे भी लोग बहुत दूर दूर से आते हैं, यहां पर जो में चीज़ है, आपको डिफेंट गौंटक का जो रूड रोता है, वो बोलों को बहुत आट्रक करता है, और साल में आप कभी भी आके यहां पर राइड करते हैं, कोई टाइम बाउंड नहीं है, किसी टाइम से टाइम पर आना है, आप साल में कभी भी आ सकते हैं, और जो बजट अगर रखते हैं, टूटी अगर आप देली, रामनगर और कॉर्बिट नैनिताल करते हैं, जो कि उत्रागंड में है, तो दोस्तों बहुत यहां इंटरस्टिंग भी है, नेचर लोवर्स के लिए बहुत चाह है, रोड कंडिशन सिंपल मिलेंगी, सिंपल राइडर्स के लिए बहुत चाह है, बट अगर आप राइडर्स के लिए लगते हैं, तो आपके लिए बहुत रहाएं इंटरस्टिंग और रोमांचिक होने वाला है, तो इस इस कोस्ट पर आप जड़रू राइड करेगा, एक बार इसकी जो हाइवे रूट है, वह बहुत ही मजा आने वाला है, चिन्नेई, महापल आपको बहुत ही मजा आता है, और यह रूट भी इवन बहुत सा राइडर इस दर पर आके राइड करते हैं, मेली यहां पर जो है राइडिंग परपस अगर आप आते हैं, तो बहुत रहे हैं, खास वासे वाह पर टैंपल्स है, जो साउथ का जो बोलते हैं एक कल्चर है, वहां पर आप एक्सपोर कर सकते हैं, तो साउथ में यह बैस प्लेस है, जहां पर आप राइड कर सकते हैं, दोस्तों हाइवे की बात आती है, तो मुंबई गोवा हाइवे जो है, वह है 7th नमबर पर दोस्तों इस रूट पर जो नाए 17 जो रूट है, उसको बहुत साइड करनेट करता है, तो दोस्तों यह जो है, यह वेस्टन कोस्टल एडिया है, कोस्टल लाइन है, तो दोस्तों यहां पर सिंडरी बहुत जादा अच्छे मिलती है, तो एक बार इस हाइवे पर राइड करके देखेगा, आपके एक नेक्स्ट लेवल फील और मजा आने वाला है जो नेचर लवर एड़न के लिए तो बहुत जया बैतरी न रहेगा, अक्टूबर फरवरी के बीच में इसको राइड करिए, ठंडी के टाइम पे आपको और भी ज्यादा अच्छा लागेगा, ओविसली समर्स और रेनी सीजन में थोड़ा सा मज़ा नहीं आता है, बट ठ जो होता है, वो राइडर्स के लिए बहुत चाहिता है, बजट के बाद की जाए ज्यादा बजट नहीं है, दोस्तों एक दिन में कम्लीट कर सते हैं, आप यह रूट अराम से, तो इसको हम लेते हैं 5-10,000 का बजट, तो चलते हैं अपने नेक्स प्लेस के ऊपर, दोस्तों यह राइडर्स के बीच में से गाड़ी निकालना, बाइड निकालना, दोस्तों माउंटेन पर गाड़ी चलाना, और दूसरा आपको वाटर क्रॉसिंग क्रॉस करना, यह सब बहुत यह राइडर्स की होता है, वहाँ पर हाय रूट है, एरियास हैं, मैक्सिम एडवेंचर स दोस्तों राइडर्स के बहुत पसंदाता है, तो यह राइडर्स के बहुत पसंदाता है, तो यह राइडर्स के बहुत पसंदाता है, तो यह राइडर्स के बहुत पसंदाता है, तो दोस्तों वहाँ पर इसलिए टाइम देख के जाना होता है, दोस्तों वैसे तो इसका अ तो वहां पर आप easily आप इस trip को interesting बना सकते हैं और दोस्तों ये route करना मेरा recommendation भी रहेगा, मैं भी plan कर रहा हूं कि जल्दी ये route पे जाएं, तो चलते हैं अपने next place के उपर, तो दोस्तों 9 नमर पे आता है कोली हिल, जो की है eastern घाट में तमिन लाड़ो के, और दोस्तों ये deadliest mountain क आजाता है, because यहां पर जो zigzag road है, वो 70 continuous bends हैं, continuous bends हैं, तो यहां पर आपको turn करना मतलब, road बहुत ही अलंबा लगता है, और दोस्तों, scenarios की तो बात ही अलग है, actual में ये route अगर आपके turns अच्छे हैं, तो test करने के लिए बहुत ही ज़्यादा best place है, बाइकर्स को यहां बहुत thrill मिलता है, मज़ा आता है, तो इसलिए बहुत जाते हैं, और किसी भी season में आप इसमें जा सकते हैं, कोई भी ऐसा particular season नहीं है, और दोस्तों, कोली hill को करने के लिए जगा जगा से लोग आते हैं, मतलब इसकी जो hill, पहाड़ी, sceneries, जो देखने के लिए बहुत ही लोगों को पसंदाता है, बिकोज यहाँ पे बहुत ज़्यादा waterfall मिलेंगे, शिवकी temples मिलेंगे, मतलब Tamil Nadu है, तो obviously traditional वहाँ पे ज़्यादा मिलेगा, और road के conditions भी अच्छी है, दोस्तों, मैं भी recommend करूँगा, बजट की बात की ज़्यादा, ज़्यादा बजट नहीं लेके चलते हैं, आप अराम से 10-20,000 के अंदर में आराम से इस ट्रिप को इंटरस्ट लेते हो, मजए लेते हो कर सकते हैं, दोस्तों, 10 नमर पे है, सिलॉंक का इस्ट का से हील, दोस्तों, यह राइडर्स को बहुत पसंदा, अगर आप राइटिं का प्लान प्लान प्यारे हो, तो एक बार इ बारिश नहीं पसंद, रेनी सीजन नहीं पसंद, तो इस रूट पर जाने का कोई मतली हो, विकास यहां पर है, वैट प्लेस मतलब बहुत जादा बारिश होती है है, पर दोस्तों, गोहाटी से लेके, आप इस्ट का जहिल, बीच में आपको सिलॉंक आएगा, अगें सीनरी बहुत है नीचर लवर के लिए तो अगें यह मतलब एक हैविन हो जाएगा एक जन्नत जैसा हो जाएगा और दोस्तों यह अगर इसके बज़ेट के बार बात करें तो बज़ेट भी आपको इसमें ज्यादा नहीं चाहिए होता है अराम से आप 15 से 25 के बीच में म बहुत जाए इंटरस्ट लगा होगा यह जो मैंने जगह बताई है इसके अलावे बहुत सारी जगह हैं इंडिया में जहां पर एक्स्प्रोर किया जासता है बट यह जो मैंने पताई वो टॉप 10 में आते हैं इनमें से कुछ प्लेसे जो हैं वो मुझे बहुत जाब पसंद सबके लिए आती रहेंगे बाई